चलिए अब हम बात करते हैं नामकरण की जब हम इन कंपाउंड के बारे में जानेंगे इनको कैसे बनाया जाता है इनके रियक्शन्स क्या क्या है तो एटलिस हमें ये तो मालूम होना जी कि इनका क्या नाम है जो हम रियक्शन में प्रोड़क्ट बना रहे हैं इनका नामकरण कैसे होगा जैसे आपको मालूम है नामकरण की दो पद्धती होती है एक होती है common और दूसरी होती है IUPAC IUPAC याने International Union of Pure and Applied Chemistry तो दो नामकरण होते हैं जैसे हमारे भी घरों में ऐसा होता है कि एक नाम घर का नाम होता है निकनेम और एक होता है हमारा official name जो certificate में होता है जाते हैं उसको हम क्या कहेंगे common name साधरन नाम दूसरा होता है IUPAC यह एक official name है जिसकी naming और एक system होता है rule के according हम इसमें क्या करते हैं नामकरण करते हैं और ऐसे नामकरण करके हम बहुत सारे compound के detail तक पहुंचेंगे तो चलिए नामकरण में जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे इनके नामकरण के easy से हम थोड़े difficult example की तरफ जाएंगे नामकरण में हम दोनों को discuss करते हुए चलते हैं IUPAC और common name को discuss करते हैं तो चलिए पहले एक्जामपल ले यह देखे स्क्रीन में आपके पास है एक दो तीन कारबन है जो हेलोजन से जुड़े होते हैं तो हमको क्या easy पड़ेगा हम पहले उसी से स्टार्ट करते हैं तो चलो मेरे साथ आप लोग भी pen copy लेजिए और साथी साथ नामकरण करते चलत हैं तो यहां पर एक दो तीन कारबन है जो एक साथ लगे हुए हैं तो हमारी longest chain कितने कारबन की है तीन कारबन की हमने longest chain चूज कर ली है तो हमारा पहला step क्या हुआ complete कर लिया हमने दूसरे step में हम क्या करते हैं इनकी numbering करनी है कि हम कारबन को किधर से number दे 1,2,3 या फिर 1,2 और 3 तो इसके लिए simple सा rule है कि जहां पर आपके प्रतिस्थापी यहां पर प्रतिस्थापी ग्रुप क्या है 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 च्रूरें हमारा प्रतिस्थापी है जिसने hydrogen को हटा दिया और खुद hydrogen की जगा ले ली है तो जहां से प्रतिस्थापी को हम क्या करेंगे मिनिमम नंबर कम से कम नंबर देंगे हम उस साइट से इसकी नंबरिंग शुरू करते हैं तो नंबरिंग हम शुरू करेंगे इस तरफ से 1, 2, 3 कार्बन तो 3 कार्बन हो गए दूसरा step हमने कर लिया कि numbering किधर से देनी है तो हमारे पहले carbon पे कौन आ गया है? chlorine इस चीज़ को हम नामकरण में mention करेंगे कि पहले carbon में हमाई पास chlorine है क्योंकि देखे हमाई पास 3 carbon है तो इस परस टूना चीज़ तीन carbon में से किस carbon से chlorine जुड़ा है तो सबसे पहला हिस्सा होगा one, chloro अब next step में ध्यान रखना है जब हम IUPAC नामकरण कर रहे है हेलो एलकेन के तो इसमें हम main जो carbon है उसको एलकेन के रूप में लेंगे जो halogen compound है उनको हम हेलो के रूप में लेंगे जैसे आप समझ लीजिए अगर fluoride है तो वो क्या हो जाएगा फ्लोरो हो जाएगा अगर आपके पास chlorine है तो वो क्या होगा chloro bromine है तो क्या हो जाएगा वो bromo iodine है तो वो होगा idol तो उसी हिसाब से ये हो जाएगा one chloro ठीक है अब आगे देखिए तीन carbon है तीन कार्बन के लिए root word क्या है प्रोप तो हम यहां लिख देंगे प्रोप अब देखिए सभी कार्बन पे एकल बॉंड है यानि यह क्या हुए एलकेन हुए तो प्रोप के साथ हम क्या लगा देंगे इसमें एलकेन तो यह हो जाएगा 1-Cloropropane एन जोड़ दिया हमने तो इसका आयूपेसी नाम हुआ 1-Cloropropane तो यह तो हमें clear हो गया कि आयूपेसी नाम इसका कैसे होगा अब इसी compound में हम आगे discuss करते हैं कि इनका साधरन नाम कैसे होगा पहले basic चीज़ यह है कि साधरन नाम जो होता है वो alkyl halide के अधार पर रखते हैं alkyl halide में हम क्या कर रहे हैं halogen को halide कह रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा halogen के नाम में हम आईड जोडते जाएंगे जैसे fluorine अब क्या हो जाएगा fluoride chlorine अब क्या होगा chloride bromine हमारा हो जाएगा bromide और iodine क्या हो जाएगा iodide यह हमें इस परस्ट होना चीए बाकी वही रहेगा कि यहाँ एक दो तीन कार्बन है तीन कार्बन को हम क्या कह रहे हैं प्रोप और alkyl के form में है तो यह क्या हो जाएगा अब कार्बन का यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा नंबर भी देना होगा तो वन प्रोपाइल क्लोरीन के इस रूप में हो जाएगा क्लोराइट के रूप में इसका नाम होगा वन प्रोपाइल क्लोराइट तो हमने देखा कि एक कमपाउंड का किस प्रकार हम कॉमन और आई यू प्यसी दोनों नामकरन करते हैं चलिए थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं ताकि हमारी इस पर पकड़ बन जाए तो दूसरा एक् तीन और यह चार इसमें देखिए चार कार्बन की एक शिंखला है जिसमें क्लोरीन जुड़ा है लगा अब ध्यान दे तो चारो कार्बन क्या एक ही लाइन पर हैं देखिए ऐसा नहीं है तो हमें दूसरा रूल जो ध्यान रखना है कि हमें एक continuous carbon की chain लेनी है ऐसी chain जिसमें continuously carbon जुड़े रहते हैं दूसरे carbon पे देखिए ये उस continuously chain का हिस्सा नहीं है तो इस समय हम नामकरण करते समय इस बात का ध्यान रखेंगे numbering के लिए वही rule होगा कि जिधर से हमारा chloride इसको हम minimum number दे सके हम numbering उधर से ही करेंगे तो एक, दो, तीन यहाँ पे कितने carbon हुए तीन carbon जो है वो continuously chain में रहेगा इसे हमें विशेज द्यान देना है अब जब numbering कर रहे हैं तो पहले carbon पे chlorine जुड़ा है दूसरे carbon पे देखें, ऊपर methyl group जुड़ा हुआ है तो हमें यह भी डालना है अपने नामकरन में कि हमारे पास तीन carbon की continuously chain में second carbon पे क्या जुड़ा हुआ है, methyl group जुड़ा हुआ है अब देखें इसमें, पहले नामकरन जब हम करेंगे तो इन चीज़ों को जरूर मेंशन करेंगे नामकरन में कि हमारे दूसरे carbon पे methyl group है पहले carbon पे chlorine है, जिसको हम क्या कहेंगे जब IUPAC कर रहे हैं तो chloro तो चलिए, नाम लिखते हैं 2-methyl, 1-chloro अब कितने carbon हैं हमारे पास? 3-carbon है 3-carbon के लिए root word होगा प्रोब, क्योंकि सब तरफ क्या देखें हैं हम? एकल बंध है, तो यह क्या हो जाएगा? प्रोपेन तो दूसरे एक्जामपल का IUPAC नाम क्लियर हुआ चलिए, दूसरा एक्जामपल आप स्क्रीन में देख रहे होंगे अब हम फिर से IUPAC नाम करण देखते हैं पहले step में क्या करना है? हमें longest chain देखनी है तो यहां हमारे पास 3 carbon है तो longest chain हो गई 3 carbon की दूसरे step में क्या करना हमें? numbering पे ध्यान देना है कि numbering कि इधर से करनी है अब यहां देखिए हम अगर इस side से numbering करते हैं तो 1, 2, 3 हमारा halogen जुड़ा हुआ है मतलब हम दोनों ही sides से लेंगे नाम सेम आएगा तो यह आपके उपर है कि आप कि इधर से इस numbering को लेंगे दूसरे carbon पे ब्रोमीन है IUPAC इसे हम लिख देंगे कि 2 bromo कुल carbon कितने हैं अपने पास? 3, 3 के लिए root word क्या है? अब देखें इसका common नाम common जब अपने इसके name पे आते हैं तो हम किस form में लिखेंगे? alkyl, halide के form में लिखते हैं 3 carbon है तो यहाँ पे क्या होगा? प्रो प्रोपाइल हो जाएगा 3 carbon के लिए और bromine है तो वो क्या हो जाएगा? bromide तो यह काफी easy था अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं थोड़े tough में आएं तो थोड़ा सा हम tough लेते हैं branching वाले carbon के नामकरन के लिए तो तीसरा example जो आप इस screen में देख पा रहे हैं चले इसका नामकरन करते हैं पहले हम देखेंगे IUPAC नामकरन carbon के longest chain लेना है तो एक, दो, तीन तीन carbon जो है वो continuous chain का हिस्सा है हमको यह ध्यान रखना है क्योंकि जो चौथा carbon ने देखिए वो क्या है? अलग से है वो continuous chain का हिस्सा नहीं है तो longest chain हो गई दूसरा है हमारे step कि हम numbering किधर से करें तो numbering करते समय हमें देखना है कि halogen जो है वो कम number पे आना चाहिए हमारा halogen आगया आप यहाँ पे पहले number पे आप देखिए halogen को ले ले दूसरे number पे अब ध्यान दीजे कि यहाँ पे दूसरे carbon पे क्या जुड़ा हुआ है? methyl group जुड़ा हुआ है ठीक है? तो हम यहाँ पे नामकरन कर देंगे इसका दूसरे पे methyl group है कुल carbon कितने हो गया? जो main chain का हिस्सा है? वो तीन है तो नामकरन क्या हो गया? इसका 1-bromo-2-methyl तीन carbon probe और एकल बंध है तो एन इसका पूरा नाम हो गया 1-bromo-2-methyl-propane अब इसके common नाम को देखें common name में जब हम नामकरन करेंगे तो इसका नामकरन क्या होता है? चलिए बनाते हैं अब यहाँ देखिए कि continuous chain में आपके पास 3 carbon है तो हम यहाँ पे इसे propile तो नहीं कहेंगे हम जब common नामकरन करते हैं तो कुछ prefix का यूज करते हैं आप ध्यान रखना कि इवल common नाम में prefix का यूज करेंगे तो कौन से हैं यह prefix? यह prefix होते हैं ISO और NEO तो चलिए पहले हम समझें कि ISO और NEO क्या होते हैं? मालनों यह एक example है देखिए इसमें एक carbon को छोड़कर बाकी जो carbon है वो continue chain का क्या है? हिस्सा होते हैं तो जब एक carbon को छोड़कर बाकी carbon जो है वो chain के continue हिस्से होते हैं तो उसे हम कहते हैं ISO चलिए इस example में देखिए अगर हम bromine की नजर से देखते हैं तो यहां continuous chain का हिस्सा एक, दो, तीन आप ऐसे भी ले सकते हैं आप bromine के side से ही देखिए तो आप देखेंगे एक, दो, और तीन तो इस प्रकार की हुआ तीन लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते कि एक, दो, तीन फिर वापस आकर चार यह counting नहीं होगी counting हमेशा कैसी होगी? एक ही side से होगी आप वापस नहीं आएंगे तो हमारे पास continuous chain कितने कार्बन की है? तीन कार्बन की अब एक कार्बन जो है इसका हिस्सा नहीं है तो जब एक कार्बन continuous chain का हिस्सा नहीं है तो हम यहाँ prefix लगाएंगे prefix होगा ISO तो यहाँ नामकरन क्या हो जाएगा इसका ISO यहाँ हमको नामकरन में क्या यूज़ करना पड़ेगा? ISO जब हम prefix की बात कर ही रहे हैं तो इससे थोड़ा और detail में समझते हैं देखिए आपके screen में आयसा आपको एक structure दिख रहा है इस structure में जितने dot दिख रहे हैं वो सभी dot क्या है? कार्बन है count करते हैं तो एक, दो, तीन, चार और यह जो कार्बन है यह हो गया पांच कार्बन पांच कार्बन में से देखिए जो चार कार्बन है वो continuous chain का हिस्सा है पांचवा कार्बन आपका continuous chain का हिस्सा नहीं है तो ये स्तिती भी हमारी क्या कहलाएगी आइसो कंडिशन कहलाती है तो नियो कब आता है ये भी समझ लेते हैं नियो के लिए क्या है कि आप एक जनरल सा रूल समझ लीजे कि नियो में दो कार्बन जो है वो आपके कंटिनियूस चैन का हिस्सा नहीं होते चलिए देखे एक्जामपल में देखे ये जो दो कार्बन है वो कंटिनियूस चैन का हिस्सा नहीं है तो जब हम कॉमन नाम लिख रहे हैं तो कॉमन नेम में हम क्या करेंगे इसको धरशाने के लिए सामने लिख देंगे प्रिफिक्स के रूप में नियो तो अब क्लियर हो गया होगा कि इसका एक आयूपेस्टी नाम होगा वन ब्रोमो टू मेथिल प्रोपेन और कॉमन नेम क्या हो जाएगा आईसो ब्यूटाइल क्योंकि हम एलकाइल हैलाइट के रूप में ले रहे हैं कूल कार्बन यहां पर चार है तो आईसो ब्यूटाइल ब्रोमाइड यह इनका हो गया कॉमन नेम तो चलो कुछ और कंपाउन के नामकरन देखते हैं यहां पर आपको स्क्रीन में देख रहा होग यहां पर इसे हम मिनिममम नमबर देंगे तो यहां हम देखे पहला दूसरा और तीनों एक्जामपल को एक साथ लेते हुए चलेंगे पहले देखेंगे इनका आईउप सी नामकरन तो देखें बैंजिन रिंग में हम क्या करेंगे जिस कार्बन से हमारा हैलोजन अटेच है उस कार्बन को हम मिनिममम नमबर देंगे तो पहले एक्जामपल में क्लोरीन जिस कार्बन से टेच है उसको हम नमबर देंगे वन तो वन टू थी फोर फाइप सिक्स कार्बन हुए नामकरन के नियम वही है पहले कार्बन पे क्लोरीन है तो क्या होगा वन क्लोरो बैंजिन ठीक है अब आईए दूसरे एक्जामपल पे दूसरे में देखें यहाँ पे बेंजीन रिंग से दो हैलोजन जुड़े हुए है तो दूसरे स्टेप में हम क्या देखते थे कि नम्बरिंग किदर से करें हम इसकी नम्बरिंग 1,2,3,4,5,6 करें या फिर 1,2,3,4,5,6 करते हैं तो नम्बरिंग करते समय हमें ध्यान लखना है कि जब हम दूसरे हैलोजन की भी नम्बरिंग कर रहें उसे भी क्या करें मिनिमम नमबर दें इस रूल के हिसाप से यहां पर देखिए पहला कार्भन फिल ग्रूप आकर जुड़ गया है इसके अधार पर इसका नामकरन क्या होगा वन थ्री दो बार आया है तो हमें क्या लिखना होगा डाई तो वन थ्री डाई क्लोरो बैंजीन क्लिर है अब चलते हैं हम तीसरे एक्जाम्पल में तीसरे एक्जाम्पल में भी हम वही नियम फॉलो करेंगे नंबरिंग के लिए तो वन टू त्री फोर फाइब सिक्स तो देखिए पहले तीसरे और पांचवे कार्बन पे कुल तीन बार हमारे हैलोजन आकर जुड़े हुए हैं तो हम क्या लिखेंगे वन तौिनॉै !!! तो यह हुए इनके आईउपएस नाम करंड ए अब बात करते हैं कॉमन नाम करंड की entreprises सुटू आं Song अम गांड में में थेहीं लगाने होंगे यह प्रिफिक्स क्या है चलो पहले इसी पे डिस्केशन करते हैं यह प्रिफिक्स होते है और्थो मेटा और पैरा चलिए देखिए जैसे यहां एक्जामपल दें पहले कार्बन पे और आपके दूसरे कार्बन पे अगर कोई भी हेलोजन जुड़ा है या कोई और प्रतिस्थापी ग्रूप जुड़ा हुआ है तो इन दोनों कार्बन की position को हम कहते हैं और्थो उसी प्रकार अगर पहले कार्बन और तीसरे कार्बन पर कोई भी प्रतिस्थापी ग्रूप आकर जुड़ता है तो उसको हम क्या कहेंगे मेटा आईए नेक्स देखते हैं पैरा क्या होते हैं जब पहले और आपके चौथे कार्बन पर कोई भी प्रतिस्थापी ग्रूप आकर जुड़ता है तो उस इस्तिती को दर्शाने के लिए हम पैरा प्रिफिक्स का यूज़ करते हैं अब इनको समझने के बाद ये भी समझ लीजे कि ये जो हमारे और्थो पैरा और मेटा है ये क्या होते हैं एक दूसरे के आईसोमर होते हैं इनका मॉलिकुलर फॉर्मूला अनुसुत्र क्या होते हैं सेम होता है केवल इनकी position जो है वो ring में क्या हो जाएगी बदल जाएगी तो अब जब हमने समझ लिया है कि और्थो मेटा और पैरा क्या होते हैं इनका नाम करन करना हमारे लिए क्या होगा थोड़ा आसान होगा तो common नाम जब हम इनका लिखते हैं तो second वाले का नाम क्या हो जाएगा? Second का कौनसी position में है ये? Meta position पे तो हम लिखेंगे meta दो बर chlorine group है तो di chloro benzene तीसरे example का जब common name आता है तो यहां देखिए पहले तीसरे और पांचवे carbon पे chlorine group जुड़ा हुआ है तो हम यहां लिखेंगे trichlorobenzene अब यह आप इधर से भी लेंगे तो भी 135 होगा या इस तरब से लेंगे तब भी क्या होगा? 135 इसको दर्शाने के लिए हम सामने में लिख देंगे symmetric तो यह हो जाएगा symmetrical 135 trichlorobenzene तो इस प्रकार हमने देखा कि अलग अलग अगर आप हेलो एलकेन ले रहे हैं हेलो एरीन्स ले रहे हैं इनके नामकरण को देखते हुए हम चलते हैं आगे और कुछ example देखते हैं चलिए आप देख सकते हैं स्क्रीन में यहाँ पर हम ले रहे हैं पांच कारबन की एक chain है न? तो यहाँ देखिए clear पांच कारबन दिख रहे हैं अब हम इनका IUP से नामकरण करते हैं जब भी हम IUP से नामकरण करते हैं तो पहला rule क्या ध्यान में रखना है कि हमको longest chain लेनी है उस हिसाब से अगर हम longest chain ले रहे हैं तो पांच कारबन तो हैं पर उससे भी important चीज हमें यह ध्यान रखनी है कि उस carbon में continuity की बात करनी है उस chain में continue कितने carbon जुड़े हुए हैं उस हिसाब से फिर देखिए तो एक दो तीन इस continue chain में सर्फ तीन carbon है या अगर आप इधर से ले एक दो तीन तब भी क्या हो रहा है chain में continue तीन ही carbon है तो अब next step में हम क्या करने वाले हैं next step में इंका हमें क्या करनी है numbering करनी है numbering करने के लिए हमको क्या ध्यान रखना है कि हम halogen को minimum number देंगे कम से कम number हम halogen को देते हैं तो चलिए numbering करते हैं 1,2,3 है तो हमारी जो मेंचेन है वो तीन कार्बन की हो गई तीन कार्बन के लिए हम रूट वर्ड जो यूज करेंगे वह प्रोप रहेगा पहले नंबर पे हमने ब्रोमीन को रखा है तो अब आईए दूसरे नंबर पे दूसरे नमबर पे क्या है? कि दूसरे नमबर पे मेथल ग्रूप जुड़ा है वो भी दो बार एक बार उपर और एक बार नीचे IUPAC नामकरण में हमें इसको भी मेंशिन करना है तो नामकरण में यह हो जाएगा 1-Bromo-2-2 क्योंकि दो बार जुड़ा है, एक बार उपर और एक बार नीचे जुड़ा है तो हम लिखेंगे 2-2, die, diamonds, दो बार die क्या जुड़ा है? तो वो है आपका methyl group तो यह होगा 2-2, die, methyl, कुल, carbon हमारी chain के है तीन, probe, और इन सब के बीश में देखिए, एकल बंद है तो एकल बंद के कारण, एन हो जाएगा इसका नाम हुआ, 1-bromo-2, 2-2, die, methyl, propane अब आते हैं इनके common name की तरफ common name को हम कैसे लिखेंगे? तो alkyl, halide के format में हमको common name लिखना है चलिए देखें, तो कुल carbon कितने हैं अपने पास? पाँच, तो पाँच कारबन के लिए हमारे पास है नियो-pentile pentile, क्योंकि हम alkyl के halide में लिख रहे है pent और aisle, तो pentile और halide है हमारे पास bromine वो हो जाएगा bromide common name होगे हमारा pentile bromide अब थोड़े easy example से हम थोड़े थोड़े tough की तरफ जा रहे है कुछ और example लेते चलें चलिए next example लें देखें इसमें 1, 2, 3 कारबन है ठीक? 3 कारबन के लिए हम root word फिर से वही रहेगा prop क्योंकि एकल बंध है तो यह क्या हो जाएगा? propane पर दूसरे कारबन में अगर आप इस side से ले रहें तो 1, 2, 3 तब भी दूसरे कारबन पे क्लोरीन है और इस तरफ से लेंगे तो 1, 2, 3 तब भी क्या हो रहा है? दूसरे कारबन पे chlorine group है तो हम किसी भी side से लें इधर से या इस side से chlorine group कहाएगा? हमारा second carbon पे ही आएगा तो यह हो जाएगा 2 chloropropane अब यहाँ पे हम इनका common name करते हैं common name जब हम लिखेंगे तो हमें यह धियान रखना है कि हमने पढ़ाद है इस से पहले ISO और NEO वो यहाँ पे apply करना होगा क्योंकि अगर आप chlorine के तो यह दो carbon जो है chlorine के side से साथ में है और एक carbon छूट रहा है अगर हम इधर से लेते हैं तब भी वैसा हो रहा है chlorine के साथ में दो carbon चर रहे है और एक carbon क्या है? छूटता है हम पहले discuss कर चुके हैं कि कैसे ISO बनते हैं और कैसे NEO compound होगे तो यहाँ पर क्या लगेगा ISO क्यों? क्योंकि continuous chain में एक carbon जो है वो कहा है? अलग है तो यह होगा ISO तीन carbon है तो probe क्योंकि हम alkalite के form में लिखते हैं तो propyl chloride तो इसका नाम हुआ ISO प्रोपाइल क्लोराइड अब चलिए थोड़े और